Hello friends, so welcome you all again to the next lecture of C programming series, जहां पर हम बात कर रहे थे इफ एल्स statement के अभी तक, जहां पर हमने सिंपल इफ statement को देखा, हमने इफ एल्स का कॉन्सेप्ट हमने देखा, लेडर्स इफ का कॉन्सेप्ट हमने देखा, नेस्टेड इफ एल्स हमने देखा। ओके, अब यहाँ पर देखो एक क्वेश्चन जो इंटरव्यू का बड़ा फेवरेट क्वेश्चन है, इंटरव्यू रूम में अक्सर ये क्वेश्चन पूछा जाता है और बच्चे भी बड़ा कंफ्यूज होते हैं। आज का टॉपिक ही मैंने इसीलिए नाम ही ये रखा हुआ है, what happened if you use semicolon in if statement. ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, लेकिन कई बार पूछा गया और बड़ा कंफ्यूजिंग भी होता है थोड़ा सा, क्योंकि इसके बारे में लोग बड़ा अलग-अलग थॉट रखते हैं। तो हम इसके एक्चुअल थॉट पे आज बात करने वाले हैं कि यदि आपने इफ statement में सेमीकॉलन को यूज किया है तो एग्जैक्टली क्या होता है, है ना। तो समझना इसको ध्यान से, इंपॉर्टेंट टॉपिक है for the interview room. Okay, and maximum people are actually confuse actual answer of this statement कि ठीक है अलग-अलग रिजल्ट, अलग-अलग आउटपुट आपको मिलेंगे इसके, लेकिन हम बात करते हैं क्या होता है अगर आप सी में इफ में सेमीकॉलन लगाते हैं। ओके, मतलब we are talking about something like this कि यदि मैंने ऐसा लिखा है इफ मान लो condition and then semicolon, generally हम बोलते हैं if can not terminate with semicolon, लेकिन अगर मैंने सेमीकॉलन लगा दिया तो क्वेश्चन है क्या एरर आएगी प्रोग्राम में, और एरर आएगी तो क्यों आएगी, अगर एरर नहीं आई तो रिजल्ट क्या होगा। ओके, तो चलिए इन सारे क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। लेकिन इफ में सेमीकॉलन के पहले आप एक कॉन्सेप्ट को समझना तो आपको शायद ये चीज बहुत इजीली समझ में आ जाएगी। आप देखो एक्चुअली क्या होता है, यदि मान लो मैंने यहां पर एक statement सी में कुछ इस तरीके से लिखा, C L R S C R, है ना, पहले इसको समझो आप, C L R S C R semicolon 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 print F hello. अच्छा, इसके भी पहले एक कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूं, चलो वो भी समझो आप। आप मुझे बताओ क्या इट इज कंपलसरी कि मैं C L R S C R के बाद नेक्स्ट statement को नेक्स्ट लाइन पे लिखूं? आपको पता है सेमीकॉलन का मतलब होता है टर्मिनेशन ऑफ कमांड, कि जब हम सेमीकॉलन लगाते हैं तो एक्चुअली आपका प्रोग्राम ये मानता है कि बस this statement is terminates here, ये statement यहाँ पे टर्मिनेट हो गई है। ओके, तो क्या ये कंपलसरी है कि मुझे C L R S C R के बाद नेक्स्ट statement नेक्स्ट लाइन पे लिखना होती है? बिल्कुल कंपलसरी नहीं है। मैं एक प्रोग्राम को ऐसे भी लिख सकता हूँ, C L R S C R then print F suppose hello, ठीक है, then semicolon then print F, मतलब जो भी आपको लिखना है, scan F print F, okay, something like this. You can write the complete program in a single line. Compiler को कोई मतलब नहीं है इस चीज से कि अब नेक्स्ट लाइन, उसको तो ये पता है कि वो सेमीकॉलन मतलब टर्मिनेशन, इसके बाद वाली statement आप नेक्स्ट लाइन पे लिख रहे हैं या सेम लाइन पे लिख रहे हैं, इट्स अ सेम थिंग, ठीक है। लेकिन ये प्रोग्राम का एक्चुअली स्ट्रक्चर प्रॉपर नहीं होता है, क्योंकि अगर आप एक लाइन में सौ लाइन का कोड लिख दोगे तो कोई भी नहीं समझ पाएगा। तो for programmer understanding, for user understanding, हम प्रोग्राम में सेमीकॉलन के बाद नेक्स्ट statement को नेक्स्ट लाइन पे लिखते हैं। But it's not a rule कि आप नेक्स्ट लाइन लिखेंगे तो ही वो नेक्स्ट statement कहलाएगी, राइट।
तो यदि मान लो मैंने C L R S C R लिखा है और अब अगर मैंने ये मुझे पता है कि नेक्स्ट लाइन पे लिखूं या इस लाइन पे लिखूं, it is one and the same thing, लेकिन मैंने नेक्स्ट लाइन पे क्या लिखा, semicolon semicolon and then print F. Okay, मान लो हेलो, मैंने दो सेमीकॉलन लिखे हैं और उसके बाद लिखा है प्रिंट एफ। ध्यान से समझना इसको। ओके, क्या लगता है आपको, what happened in this code? Error? Okay, there is no error in this program. हमेशा ध्यान से सुनना, जब भी आप केवल सेमीकॉलन लगाते हैं, कोई स्टेटमेंट नहीं है, तो कंपाइलर के लिए वो स्टेटमेंट है, compiler consider it as an statement, लेकिन कंपाइलर के लिए केवल सेमीकॉलन ब्लैंक स्टेटमेंट होती है। It is a blank statement. वो उसको एग्जीक्यूट करेगा, वो उसको एग्जीक्यूट करेगा, बट उसके एग्जीक्यूशन का कोई इफेक्ट आउटपुट पे नहीं आएगा। But that, that is an statement, वो स्टेटमेंट है, ठीक है। तो अगर ये स्टेटमेंट है, अगर ये दोनों दो स्टेटमेंट हैं और अगर ये ब्लैंक है, तो अब आप मुझे बताओ, यदि मैं इन दोनों स्टेटमेंट को यहां लिख दूं, अभी मैंने आपको बोला था ना कि हम सेमीकॉलन के बाद अगली स्टेटमेंट सेम लाइन पे लिखें या नेक्स्ट लाइन पे लिखें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर मैंने C L R S C R के बाद एक सेमीकॉलन लगाया, दो स्टेटमेंट लिखे और कुछ ऐसा लिख दिया प्रिंट एफ हेलो, सुनना ध्यान से, print F hello and then get C H, तो यहाँ लुक एंड फील क्या दे रहा है हमें प्रोग्राम कि मैंने C L R S C R को तीन सेमीकॉलन से टर्मिनेट किया है, जबकि ऐसा नहीं है। C L R S C R केवल एक ही सेमीकॉलन से टर्मिनेट हुआ है, फर्स्ट वाली से। रिमेनिंग जो दो सेमीकॉलन हैं, actually these are the two blank statement in program. ये अगले जो दो सेमीकॉलन हैं, ये प्रोग्राम में दो ब्लैंक स्टेटमेंट है, जिसको आप नेक्स्ट लाइन पे लिखो या उसी लाइन पे लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो स्टेटमेंट होती है। Only semicolon is called a blank statement. ये ब्लैंक स्टेटमेंट्स होती हैं प्रोग्राम में, only semicolon is a blank statement, हमेशा ध्यान रखना, ठीक। तो अब ये कॉन्सेप्ट समझ में आया आपको ब्लैंक स्टेटमेंट वाला। अब आप देखो, अब इस कॉन्सेप्ट से हम अब अपने टॉपिक पे आते हैं कि सपोज अगर मैंने एक स्टेटमेंट ऐसे लिखी, इफ कोई भी condition is not a matter, if 50 greater than 10, ठीक है, if 50 greater than 10 semicolon printf hello, if 50 greater than 10 semicolon printf hello. सुनना ध्यान से, मतलब इफ के साथ मैंने सेमीकॉलन लगाया है। और अभी अभी मैं आपको थोड़ी देर, सॉरी, इसके पहले के लेक्चर में हमने पढ़ा था कि अगर इफ में करली ब्रैकेट नहीं होते हैं तो इफ अपने साथ डिफॉल्ट कितनी स्टेटमेंट लेके चलता है, एक। अगर आपके इफ में करली ब्रैकेट नहीं है then if consider one statement as a default statement. तो यहां पर आप देखो, अगर मैंने करली ब्रैकेट नहीं लगाए हैं तो डिफॉल्ट स्टेटमेंट if से जुड़ी ही कौन है, ब्लैंक। तो सुनना ध्यान से, इसको अगर मैं एग्जीक्यूट करता हूं तो मुझे आउटपुट, चलो एक काम करते हैं, हम यूजर से एक वैल्यू एंटर करते हैं तो आपको चीजें बेटरली समझ में आएंगी। और मान लो मैंने यहां पर लिखा printf enter a number, ठीक है, और उसको स्कैन कर लिया, एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया इंटीजर एन, और यहाँ पर हमने लिख दिया scan f percentage d comma ampersand of n, ठीक। और ये मैंने लिखा यहाँ पे if n greater than suppose 50, okay. अब अगर मान लो मैं एन की वैल्यू देता हूँ 10, सपोज 10 या चलो 100, तो 100 greater than 50 that is true, that is true, तो ब्लैंक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगी जिसके एग्जीक्यूशन से आउटपुट को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक। और नेक्स्ट स्टेटमेंट हेलो तो एग्जीक्यूट होगी। अगर मान लो मैं एन की वैल्यू देता हूं 10, तो ब्लैंक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगी जिससे कोई फर्क नहीं पड़ा, हेलो तो फिर भी एग्जीक्यूट होगा, याद है ना। अब अगर मैं इस सेमीकोलन को यहां से हटा के यहां लिख दूं तो हमें यह दिख रहा है कि मैंने इफ को टर्मिनेट किया है सेमीकोलन से, जबकि ऐसा नहीं है। ये जो ब्लैंक स्टेटमेंट थी इसको मैंने यहां लिख दिया। तो अब इफ से एसोसिएटेड स्टेटमेंट कौन है? ये ब्लैंक। If से एसोसिएटेड है ये ब्लैंक। इस हेलो का इफ से कोई कंसर्न नहीं है, इस हेलो का इफ से कोई कंसर्न नहीं है। अगर कंडीशन ट्रू हुई तो ये ब्लैंक स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा, हेलो को तो करेगा। अगर कंडीशन फॉल्स है तो ब्लैंक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगी, हेलो तो फिर भी होगी। तो क्या होता है जनरली हम ऐसा लिखते हैं प्रोग्राम में, if n greater than ten semicolon printf hello, समझना प्रिंटफ हेलो। कई बार क्या होता है हमारी आदत होती है हर स्टेटमेंट सेमीकॉलन टर्मिनेट करने की, तो हम इफ में भी लगा देते हैं। अब अगर आप इस प्रोग्राम को रन करोगे तो क्या होगा, आप कोई भी नंबर दे दो वो हेलो प्रिंट करेगा। आपने 50 दिया, 100 दिया तो भी हेलो, 10 दिया तो भी हेलो, 9 दिया तो भी हेलो। तो बच्चा कंफ्यूज होता है जी सर कंडीशन का तो कोई मीनिंग ही नहीं निकल रहा है, कंडीशन तो चेक ही नहीं हो रही। अरे कंडीशन तो चेक हो रही है, लेकिन उस कंडीशन के अगेंस्ट में ब्लैंक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रही है, क्योंकि हेलो को इस सेमीकॉलन ने इफ से बाहर कर दिया है। एक्चुअली ये स्टेटमेंट ये लिखी हुई है, if n greater than 50 semicolon printf hello, ये लिखा हुआ है एक्चुअली, ये तो अभी बताया मैंने, ये स्टेटमेंट ये लिखी हुई है। तो यदि मान लो कंडीशन ट्रू है, ब्लैंक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुई, हेलो तो प्रिंट हुआ। अगर कंडीशन फॉल्स है, ब्लैंक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं हुई, हेलो तो प्रिंट हुआ। तो एक सेमीकॉलन आपके प्रोग्राम के रिजल्ट में क्या चेंज कर सकता है आपको समझ में आ रहा है ना। वो आपके कंडीशन को ही चेंज कर देगा, मतलब वो जो आप एक्चुअल रिजल्ट चाहते हैं वो ना मिलके आपको हर बार अलग ही आउटपुट मिलेगा, अलग output in the sense true false, सब पे कोड एग्जीक्यूशन होगा। अब इसमें एक और चीज देखो आप, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा गया है इंटरव्यूज में। यदि सपोज मैंने यहां लिख दिया else printf bye, else printf bye, है ना। अब ध्यान से सुनो आप, सुनना ध्यान से। अगर मैंने लिखा if n greater than 50 semicolon printf hello else printf bye, video को पॉज करके गेस करिए इसका आंसर क्या होगा अगर एन की वैल्यू 100 है तो।
ठीक है, इस केस में, इस केस में अगर n की वैल्यू 100 है तो भी प्रोग्राम में एरर है, और अगर n की वैल्यू 5 है तो भी एरर। अरे n की वैल्यू क्या इस प्रोग्राम में सिंटेक्स एरर है, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन ही नहीं करेगा। Again there is a syntax error. कौन सी सिंटेक्स एरर है इस प्रोग्राम में? Misplace, misplace else. There is a syntax error, misplace else. क्यों है मिसप्लेस एल्स? बच्चे जरा ध्यान दें। एक्चुअली ये स्टेटमेंट ये लिखी हुई है, देखो आप, मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ प्रिंटफ बाय। मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था कि यदि आप इफ का एल्स लिखते हैं तो एल्स लिखने का रूल ये होता है, जहां इफ की टेरिटरी क्लोज होती है उसका एल्स वहीं से शुरू होना चाहिए। अब अगर आपने ऐसा लिखा तो आपको दिख रहा है आपने एक एक, एक स्टेटमेंट लिखी है, पर इस सेमी कॉलन के कारण आपकी इफ में दो स्टेटमेंट हो गई है, और अगर इफ में दो स्टेटमेंट हो गई हैं मतलब एल्स अब इस इफ का पार्ट नहीं है, क्योंकि एल्स की टेरिटरी यहां खत्म हो रही है, आपने एल्स यहां लिखा हुआ है। पिछला लेक्चर समझो, आप समझो, कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। तो एक सेमी कॉलन लगाने से आपको इधर मिसप्लेस एल्स की एरर मिलना शुरू हो गई। रीजन समझ में आया आपको? क्योंकि इस सेमी कॉलन के कारण if consist with two statement and else is not a part of if now. अब वो एल्स इफ का पार्ट ही नहीं है। क्लियर है, समझ में आया आपको? तो ये सेमी कॉलन का कमाल है कि क्या होता है जब हम इफ में सेमी कॉलन लगाते हैं। Clear? I hope you guys can understand this. इसको समझना क्योंकि ये इंटरव्यू का स्पेशल मैंने इसीलिए टॉपिक लिया है, because so many times student get confuse कि सर व्हाट हैपेंड। कई लोग इसको बड़े गलत तरीके से भी आंसर करते हैं कि इफ से सेमी कॉलन लगाने से यही टर्मिनेट हो जाता है। इफ कोई टर्मिनेट नहीं होता है, इफ का टर्मिनेशन तो सेमी कॉलन से होता ही नहीं है। इफ में सेमी कॉलन लगाने से ये इसको ब्लैंक स्टेटमेंट कंसिडर करता है, जिसका अभी हमने पूरी कहानी सुनी है। तो आपको समझ में आया होगा कि what happened if you use semicolon in if statement. ठीक है, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में ऐसे ही कुछ शानदार कॉन्सेप्ट के साथ, जहां पर हम बात करने वाले हैं गो टू स्टेटमेंट की, कि what is go to statement and how we can use go to statement in C language with the if else. कि इफ एल्स को यूज करके हम किस तरीके से गो टू स्टेटमेंट को यूज करेंगे। चलिए तो मिलते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को, वीडियो को लाइक करते रहें और मुस्कुराते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.